नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वाकत है हमारी यूट्यूब चैनल पर तो आज हम बात करेंगे डियलेट दोती है समेश्टर 2023 गडित जी आँ दोस्तो सभी अतिलग उत्री है प्रस्नों को हम इस वीडियो में देखेंगे और बात करेंगे गडित में 25 में से 25 अंग कैसे ला सकते हैं आपको दोस्तो बता दे पेपर का जो पैटरन होगा तो पुराना रिकार्ड बहुत ही खराब है डियलेट में सेकेंड समझ तका तो चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं और वीडियो को सुरू से लेके अंतर तक आप लोग देखेंगे तो दोस्तो सबसे पहला प्रस्निक है आपका यह देखते हैं एकस क्यूब वाई माइनस एकस वाई क्यूब का गुड़न खंड ग्यात करना है आपको तो इसको कैसे करते चलिए देखते हैं यह एक नमबर का प्रस्न पूछा जागा दोस्तों तो आप लोग अपने आपको नमबर देते रहे हैं और आश्मी वीडियो में कमेंट्स कर सकते हैं कि आपके कोल कितने नमबर आ रहे हैं तो सबसे पहले दोस्तों में किसका क्या गुड़न खंड निकालना है तो सबसे पहले क्या था कोशन इसको लिख लेते एकस वाई क्यूब आई दोस्तों अच्छे लिखते हैं एकस क्यूब वाई माइनस एकस वाई क्यूब ठीक है हम इसका क्या करना है गुड़न खंड करना है कुछ नहीं दोस्तों सबसे पहले समें देखिए कॉमन क्या है कॉमन का मतलब वह होता है जो दोनों में हो तो दोस्तों यहां पर आप लोग एकस और यहां भी does in cube में एकस तो पहले निकल चुका वाई में 1320 दो बची यह काते कितना दोस्तों बचेगा दो घात बस यह होगा आपका answer अगर आप दोष्तों चाहिए तो और solve कर सकते हैं वो कैसे x y लिखे दोस्तो इसको और दोस्तो आप नहीं देखे x square minus y square ठीक है एक formula आपने पढ़ा होगा a square minus b square का तो क्या होता दोस्तो a plus b a minus b तो आप लोग दोस्तो इसको ऐसे लिख सकते है आप लोग इसे पर यहां पर लिख देंगे answer अगर paper में ऐसे question पूछे आएंगे तो आप लोग को कैसे करना आप लोग को पता होना चाहिए और दोस्तो यह paper में 2015 में यह question आ भी चुका है तो आप लोग तेया रहे हैं दोस्तो questions आते हैं तो यह important question था अगर आपको प्रतना समझ में आ गया हो तो अच्छी बात है और ना आया हो तो कोई दिक्कत नहीं आपको अलग से वीडियो पर रहा जाएगी दोस्तो लेकिन हम इतना समझे पहले x3 y अगर दोस्तो आप लोग यहां पर देख रहे हैं x की कितनी घाते तीन है और y की कितनी घाते यह एक हैं अगर आप लोग x और y common लेंगे इसमें से ठीक हैं तो y की घात दोनों की एक घात दोस्तो common ले रहे हैं बनों कितना ले रहे हैं घात यह भी दे तो उसको हम आपको अच्छे से एक्स्प्रेंड कर देंगे कि गुड़न खेंड में कॉमन कैसे लिया जाता है, अब देखते हैं आज का दूसरा प्रत्न, दोस्तो तो दूसरा प्रत्न क्या रहा कि एक बगीचे में 2025 पौधे लगें, प्रतेक पंक्ती में उतने ही पौधे ल एक बगीचे में हम अच्छे, प्रतेक पंक्ती में उतने ही पौधे लगें, जितने बगीचे में कुल पंक्ती हैं, मतलब दोस्तो हर पंक्ती में उतने ही पौधे लगे हैं जितने बगीचे में कुल पंक्ती आ हैं तो दोस्तो इसको भी एक्समाल लेंगे और बराबर हो जाएगा आपको 2025 बस ये लाइन आपको दोस्तो सही से पढ़ने हैं प्रतेक पंक्ती में उतने ही पौधे लगे हैं जित दोस्तों उतने ही पाउज लगे जैसे आर्मा लेते एक दो तीन चार पांच छे तो दोस्तों हर में छे चे लगेंगे और डोटल पंगतियों के संख्या भी छही होगे दो तेक और किष देंगे बस यह आपको समझना आता है तो दोस्तों गुड़े और 2 एक्स करैंग तो एकसे का स्क्वाइर ऋजएगा और 2005 ठाया थिकतकते तो बस इसको सोल का लेकि एक भग्र addresses यह лет तो कैसे इसको solve करते दोस्तों वो तो आप लोग को पता होना चाहिए, इसके factor कर सकते हैं आप लोग गुड़न खंड, तो कैसे करते हैं वो दिखा देते हैं आपको छोटा सा जल्ली से, दोजार पच्चीज सा दोस्तों को पहले किससे भाग करते हैं, पान से भाग कर लेते हैं, तो दोस्तों अगर आप लोग अंडरूट में यह लिखते हैं, कितना है दोस्तों दिएह पाँच दो बार आहे नो दो बार एह पाँच गुड़े पाँच गुड़े नौ गुड़े नौ तो दो सघर मन्दर रूट को सवल्फ करते हैं। दो बार कोई संख्या होती तो उसको एक बार हम बाहर लिख सकते हैं एक बार दोस्तो बार पांच आएगा एक बार नौ आ जाएगा तो नौ गुड़े पांच होता है पैतालिस तो दोस्तो आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं और आंसर क्या लिखेंगे 45 पौधे ठीक है दोस्त में क्या पूछा जा सकता है लेकिन दोस्तों अगर कोई कोशन सिर्फ एक नंबर में पूछा गया तो मतलब समल लीजिए वो कोशन बहुत ही छोटा होने वाला है तो बस यह आपको ध्यान दे रहा थे कि हर मतलब जितने ही दोस्तों यह पर हर पंक्तियों दोस्तों आपर 45 पौधे भी लगे हैं और पंक्तियों की संख्याबियां पर 45 हैं ठीक है तो अब देखते हैं आज के दोस्तों अगला प्रतन अगर कोई दिक्का तो कमेंट कर सकते हैं आप लो दोस्तों तो धीसरा प्रतन क्या रहा आपका कि एक वर्गा कारतार का छेत्रपल अगर 144 cm2 है इ एक आयत बनाया गया है यदि आयत की लंबाई 16 cm है तो आयत की चोड़ा ही हमें बताना है इस कोश्य में बहुत ही आसान सा है लेकिन आप लोग सोचे रहोंगे यहां पर और एक आयत आगया आप क्या होगा देखिए दोस्तों एक वर्गा का तार का छेत्रपल ठीक है ना 144 cm cm² है लेकिन हम इसको मोड कर एक आयत बनाएंग तो दोनों का छेत्रपल तो भही होगा मतलब क्या होगा दोस्तों वर्गा का तार का छेत्रपल ठीक है दोस्तों बराबर दोस्तों जब तो वर्गाकर तार का छेतरफल क्यों बराबर होगा हम आपको बताते हैं अगर आपको दोस्तों दोस्तों कीलो का एक हम लोहा दे देते हैं 2 kg का बाट आपने देखा होगा ना लोहा ठीक है अगर आपने उसको दम पत्ला तर लंबा सतार ऐसे बना लिया तब भी उसका वेट तो 2 kg रहेगा ना वो वेट तो चेंज होगा नहीं तो बस कहने की बात दोस्तों ही है कि हमने वड़ा कार्ट जो था हमारा वरगा कार्ट तार का जो शेत्रपल था दोस्तों इसको मोड कर रहे हैं एक आयत बना लिए तो शेत्रपल तो दोनों का तब भी बराबर होगा इसका दे रखा 144, वरगा करतार का, और आयat का छेतर पल का दोस्तों फार्मूला होता है, लंबाई गुड़े चोड़ाई, देखें दोस्तों हमें आयत का छेतर पल दिया नहींग, इतले हम इसका फार्मूला यूज कर रहे हैं, और दोस्तों, क्ोशन में ये आपको लंबाई दे र इसे लिख देंगे, चोड़ाई बराबर आ गई, 9 cm, बस यही आपको उप्तर हो गया, इतना करना था, जी कि दोस्तों ऐसे questions आपके paper में पूछे जाते हैं, तो आप लोग अच्छे से तैयारी रखेंगा, ये भी 2015 में पूछा गया question है दोस्तों, जी हाँ, अच्छा question है, तो आपको मोड कर आप एक आयत बना रहे, ये समझे दोस्तों, आपके मन में ये concept आना चीए, कि अगर आप एक दो किलो का बाट लेते हैं, अगर उस लोहे को अंदम पतला कर दे, दोस्तों होता है न, जैसे कोई चीजी पचक जाती है, कुछ भी करेंगे, लेकिन वेट तो दो आपको समझ नहीं थी इसमें, आप देखेंगे आज का अगला प्रसम, दोस्तों तो चौता प्रसम क्या रहा आपका कि एक कच्छा में 3X स्क्वाइर प्लस 5X माइनस 9 बालक पढ़ते हैं, ठीक है, एवं X स्क्वाइर प्लस 5X प्लस 4 बालिका है, मतलब लड़िकिया पढ़ अगर हम बोले कि एक कच्छा में 5 लड़के पढ़ते हैं और 4 लड़किया पढ़ती है, 5 लड़के पांच बॉए हैं और 4 गर्ल्स ठीक है, अब बताई जोस्तों कच्छा में बालकों कि संक्या बालिकाओ से कितनी अधीक है, आप क्या करेंगे, कहेंगे सर हम सिंपल से यह क question पर use कर सकते हैं बस यही आपको सोचना है ठीक है दोस्तों इस question को अठाते हैं देखिए हमें बालक की संख्या दे रखिए 3x square plus 5x minus का 9 ठीक है यह दे रखिए दोस्तों बालक की संख्या मतलब लड़कों की संख्या और बालिकाओ की संख्या दोस्तों हमें दे रखिए x square plus का 5x minus का 4 ठीक है यह प्लस का यह दोस्तों यह आपकी गल्स है जीज लिख और यह क्या है बोई तो हमें दोस्तों बताना है किसमें बालक की संख्या बालिकाओ से कितनी अधिक है तो हमने दोस्ते से पिछले question में हमने आपको एक जैंपल से बता है और घटाना है न यह दोस्तों ऐसे minus के चीन लगाएं तो सभी के अंदर अगर bracket में है तो सभी के अंदर minus हो जाएगा इसलिए दोस्तों हमें bracket करके आपको पूरा एक किस टिप सुचा बता दिया जाए तो यह हो गया अब दोस्तों क्या होगा 3x square plus वैसे ही लिख लिख ल सकाल लेते दोस्तों क्या हो जाएगा 3x square में से 1x square कम हो जाएक दोस्तों कितना बचेगा 2x square बचेगा alright ठीक है और यहां पर दोस्तों की देखें यहां पर प्लस का 5x है यहां पर माइनस का 5x है दोनों को क्या कर सकते हैं काट देते हैं यह और यह कट गया खतम और दोस्तों यहां पर माइनस का 9 है और यहां पर माइनस का 4 है तो दोस्तों माइनस माइनस से दोनों क्या हो जाएंग जब भासा इसने बदल दी question बनाने वाले ने तो आपको लगा क्यार कठीन है। अगर उसने ये बोला होता खाली कि कच्छा में 5 लड़के पढ़ते हैं और 4 लड़किया पढ़ते हैं बताई कि लड़कों की संक्या लड़कियों से कितनी जाता है। तो आप लोग आग बन करके बोलते हैं सर 5 मैंने चार करिए एक बचेगा जो आएगा एक आएगा एक लड़का जाता है। तो बस एक्जामनेट ने सोचा कि थोड़ा सवाल को कठीन मनाया जाए। तो इस ने 5 चार के जगे ये रख दिया। तो अगर आपके पेपर में कोई भी कोश्चन्स आएगा तो हमें नहीं लगता है दोस्तों अब आप लोग कोई गल्दी करेंगे। अब देखते हैं आज कोई कोश्चन्स आथा तो कैसे किया जाता है। सबसे पहले उपर जो पदों की संक्या होती इसको पहले सबसे पहले जोड़ देते एक साथ। पहले लिखेंगे इसको और बराबर दोस्तों क्या जाएगा आपका साथ। बस ये करना है। इसमें दीखेंगे आप लोग कभी कन्फूज मत हुएगा समांतर माद ये सब छोटी चीज़े होती हैं नहीं तो आप लोग परिसान हो जाएगे। क्या करेंगे। सबसे पहले गिन लेंगे टोटल कितन हो जाएगा साथ बुड़े 5 इसको जोड़ लेते दोस्तों कितना हो गया 5,3,8 और 8,9,7,7,7,11,12,18,10,28 ठीक है 28 प्लस का X इसको जोड़ लेते दोस्तों कितना हो गया 7,35 बराबर आपका हो जाएगा 28 प्लस X तो यहां से X की वेली दोस्तों आ जाएगे आपकी 35-28 तो द तो यह आपका वाज आएगा उत्तर तो इस कुशन में दोस्तों कुछ था नहीं ऐसे कुशन पूछे आते पेपर में लेकिन जिन बच्चों की महत कमजोर है उनके लिए काफी अच्छा कुश्यन है और जिनकी महत आती उनके लिए तो चलिए आसान था लेकिन दोस्तों अधिक सदिक बच्चे 25 में 25 अंक लेकर आए मैत में तो आप देखेंगे आज का अगला प्रस्न दोस्तों शीक्स नमबर प्रस्न क्यार आपका कि 9 अनपाते एक्स समान उपाते एक्स अनपात 16 तो एक्स का मान लिखिए लिखना क्या है दोस्तों ज्याद करना पड़ेगा दोस्तों ऐसे कुष्ण को करने के लिए सबसे आसान तरीका होता है समान उपात में दिखिए पहले और अंतिम पत का गुड़ा होता है और बीच और बीच का गुड़ा होता है तो दोस्तों क्या हो जाएगा 9 गुड़े 16 और X का एक्स से गुड़ा होता है एक्स गुड़े तो यह था आसान सा तरीका दोस्तों करने का आपका अगर जिन बच्चों को समय मिनाए तो comment कर सकते हैं यह सबसे आसान तरीका होता दोस्तों कभी भी समानुपाद का question आएगा तो आप लोग ऐसे कर सकते हैं ठीक है क्योंकि यह rule होता है कि पहले जो बाहे पदों का गुड़न थे आप देखेंगे आज का अगला प्रसना दोस्तो तो सात्वा प्रसने कहरा आपका कि समी करण एक्स बटे 3 प्लस एक्स बटे 2 बराबर 10 को हल किजिए पुछली दोस्तों अच्छा कुछ से ना कि समी करण से क्युगी काफी बच्छे समेक रड़ देखका ही डर जाते हैं तो यह लिखा एक्स बटेद 3 प्लस एक्स बटेद 2 बराबर आपको 10 को हाल करना है कैसे होगा चलिए देखते हैं सबसे पहले दोस्तों यहां पर क्या ले ले लेते हैं कितना हो जाएगा 3 और 2 है दोस्तों 6 हो जाएगा जीचे और यह ते दोस्त हो जाएगा 10 गुड़े 6 तीकर इसका चेका यहां त्रेद गुड़ा हो गया तो एक्स बराबर दोस्तों क्या हो जाएगा दस गुड़े छे बटे 5 तो काट लेते पाचे कम पांच पांदूली 10 चे गुड़े 2 दोस्तों कितना हो गया 12 तो बस आपको उत्तर आप देखेंग आज का अग्ला प्रसना दोस्तों तो आठफा प्रसना आपका क्या रहा कि चित्र में त्रिबुज A-B-C और त्रिबुज P-Q-R दो सम्रूप त्रिबुज हैं यहीदि PC बराबर 2 cm, AB 3 cm और QR 3 cm, तो बुजा PQ की माप ग्याद करना है, तो चलिए दोस्तों जली से एक आप लोग के लिए 2 समरूत त्रिबुज बनाया जाता है, तो त्रिबुज है न, दोस्तों त्रिबुज कैसा भी बना लीजे आप लोग, उससे कोई फरक नहीं पड़ता है, चलिए ऐसे भी बना लेते हैं, नॉर्मली, त्रिबुज तो एक दोस्तों आप लोग का है P, Q, R, P है, Q है, और R है, ठेके दोस्तों देखे, P, Q, R, एक दोस्तों आपका है क्या है, त्रिबुज A, B, C, तो A माल लेते हैं, यहाँ पर इसको B माल लेते हैं, और इसको C माल लेते हैं, ठेके आप लोग के दोस्तों त्रि सेंटिमीटर ठीक है उसके बाद दोस्तों लिखा है कि qr बराबर 3 सेंटिमीटर तो qr है आपका 3 सेंटिमीटर और दोस्तों pq की माप हमें घ्याद करनी है तो यह माप दोस्तों हमें निकालना है जहां हमने question mark लगा रखा है तो दोस्तों दीखें इस question को करना काफी आसान है कुछ बच्चे देखकर डर जाते हैं कि यार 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 ये क्या question आ गया लेकिन इस प्रस्ट में क्या बोला गया दीखें हम इसको कैसे कर सकते हैं सबसे पहले दोस्तों बोला गया दोनों त्रिभुज क्या है यह दो समरूप त्रिभुज है तो इसकी यह condition बनती दोस्तों वह क्या बनती है आपकी पी क्यू अपाउन में जो आपका दोस्तों यह होगा ए बी यह बराबर होगा जी यह दोस्तों जो भुजाए होती न ऐसे आप लोग देख रोंगे दोस्तों यह वाली बुजा ऐसे वाली अब दोस्तों यह वाली बुजा की बात करेंगे क्यू आर बराबर क्या हो जाएग आपका यहां पर हो जागा BC ठीक है तो यह condition होती है सम रूप में है अगर दोस्तों हम लोग चाहते हैं तो इधर से भी ले सकते थे A B बढ़ यह जैसे चैहिव ऐसे लिख सकते है तो हमने यहाँ पर हमें क्या निकालना FD की निकालना Ben दोस्तों fist पिक को नहीं पता है और हमें दोस्तों आपी तो पता दे रखा कोश्zne में क्या दिया दोस्तों आइग में यह देखा था थी तो थी से आठ दसमाल लगांगे में 2510 तो यह 200 वैल्यू आएगे आपके P और कीउ की तो बस आपका दोस्त इतना ही उत्तर हो जाएगा तो आसान था दोस्तों करने में यह और PQ की value निकाली 4.5 ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों हमें PQ की जगह लिख देंगे 4.5 बस यह में उत्तर चाहिए था और यह हो गया तो इसको कने के लिए दोस्तों आप लोगों क्या तरीका चाहिए बस इतना यादर की question में लिखा क्या है उसको पढ़ेंगे सबसे पहले देखेंगे सबसे पहले कि यहाँ पर लिखा कि समरूप त्रिबूज है तो समरूप के condition तुरंट apply करेंगे जो समरूप की सरते होती दोस्तों वह चीज़ हमने यहाँ पर apply करके देखा आप देखेंगे आज का अगला अगर आप कोई दिक्कत लग रही है दोस्तों आप डर यह मत कमेंट करेंगे हम आपको उत्तर जल्द से जल्द आपको देंगे यह नई वीडियो के माध्यम से आपको रिप्लाई किया जाएगा दोस्तों तो नवा प्रसन क्या है कि यह पूछा गया था पेपर में आपके कि सबसे चोटी पूर संख्या लिखे जी हाँ दोस्तों यह प्रसन आपका 2016 में पूछा गया प्रसन दोस्तों कि सबसे चोटी पूर संख्या क्या होती उसको लिखना था तो आपको दोस्तों बस इसका सबसे चोटी पूर संक्या होती है, आपके सूने या ऐसे लिख सकते हैं हिंदी में, सूने या जीरो जैसे मन करें दोस्तों लिख सकते हैं, आपको पूरे अंक मिलते हैं, आप देखेंगे आज का अगला प्रस्न, दोस्तों तो दस्मा प्रसने क्या रहा आपका कि निम लिखित में समी करड तसा सर्व समी का चाट कर उस तक आपके उत्तर पुस्तिका में लिखना था तो यह बताना दोस्तों आपका A और B में कौन सा सर्व समी करड है और कौन सा आपका समी करड है तो क्या होगा दोस्तों आप लोग देखिए इसको और बताईए तो दोस्तों देखिए सर्वसमिका की डिफिनिशन क्या होती है चर रासी में ऐसा जिसमें दोनों पच्छ बराबर हो सर्वसमिका संबंद कहलाता है ठीक है जिसमें दोस्तों दोनों चर रासी मतलब दोनों बराबर हो तो दोस्तों पहला विकलब देखिए आपका 2X प्लस 2 हो जाए गए आपर और 2X प्लस 2 तो दोस्तों आप इसको बोल सकते हैं सर्वसमीका क्या बोल सकते हैं सर्वसमीका तो आपको दोस्तों A वाला जो हो सर्व समिका है और B में दोस्तों देखें समिकरण की परिवादा क्या होती इसको सुन लीजे कि एक समिकरण समता सूचक चिन्द युक्त बीजी बेंजग पर एक प्रतिरोध है जिसमें चरके किसी विशिष्ट मान के लिए बेंजग के दोनों पच्छों का मान समान होता है तो यह दोस्तों होगे आपका समिकरण तो दोस्तों वीडियो को रोके आप लोग एक बार डिफिनिसन फिर सुन सकते हैं यह लिख सकते हैं काउपी में लेकिन सर्व समिका, बस इतने ही आपको समझना है दोस्तों, कि वह चर रहा थी, जिसमें दोनों पच्छे बराबर हो, ठीक है, दोनों पच्छे बराबर हैं, दोस्तों, यारा पच्छे देखें, आपर क्या हो जाएकर 2x plus 2, अगर अंदर multiply करेंगे, तो ये भी 2x plus 2, सर्व समिका, औ ये समिकर, आप देखेंगे, आज का अगला प्रतन, दोस्तों, तो 11 नंबर प्रतने क्या रहा आपका, कि 83 के अंकों को परस पर बदलने में, प्राप्त संख्या को मूल संख्या से घटाने पर कौन सी संख्या मिलती है, तो दोस्तों, बस कुछ नहीं करना है, क्या बोला गय तो बदल ये 38 हो गया, उसके बदल तो में क्या करना है, घटाना है, तो 83 में से हम 38 को घटा लेंगे दोस्तों, जो आएगा वही आपका उत्तर होगा, 13 में से 8 गया, कितना बचा दोस्तों, 13 में से 8 गया, बचा 5, 8, 5, 13 होता है, और 7, 7 में से 3 के दोस्तों, बचा आपका 4, तो आपका उत्तर आ जाएगा 45, बस यह करना था, question को देखेंगे, समझेंगे और करेंगे, बस छोटी सी बात दोस्तिया आप लिखी थी, वही आपको समझ दी थी, दोनों अंकों को परस पर हमको क्या करना है, बदलना है, तो अंकों को बदलना है, मतलब दोस्तों क्या होगा फिर 8 आथा था, तो यह करना था और कुछ नहीं, अब देखेंगे, दोस्तों आज का अगला प्रत्ना, दोस्तों तो 12 निम्मर प्रत्न के आरा आपका, कि समी करेंड, minus 4x plus 3, बराबर minus 6x minus 18 को हमें क्या करना है, हल करना है, तो चलिए कर लेते हैं, दोस्तों, question को पहले माइनस 6x को क्या होजाएगा, minus 4x में यापा हो जाएग rollers दोस्तों, plus 6x और दोस्तों, बराबर में क्या हो जाएगा, दोस्तों, यह-18 दे रखा है, और minus 3, plus का 3, 1-5 तो इधर जाएगा, यह होगा दोस्तों, बस sleutora कर लेते, 6 में इसे 4 गया, दोस्तों बचा आपका 2x, औ यह आपका हो जाएगा, दोस्तों क्या हो जाएगा, उत्तर, बस इतना ही करना था आपको, और कुछ नहीं करना था, इस question में, तो बस दोस्तों इतना ही हल किया के आया सकते थे, या था हल करने का कोई यह दस मलों मिला सकते हैं दोस्तों 10, 5 लिख सकते हैं तेकिन कोई फैदा नहीं होगा दोस्तों चलिए आपका समीकरण हलो गया आप देखते हैं आज का अगला प्रसन है दोस्तों तो 13 नमर प्रसन क्या रापका कि एक कच्छी की लंबाई 11 मीटर चोड़ाई 8 मीटर है और आपका चोड़ाई ठीक है और गुड़े मोथ दोस्तों हो जाएगा आपका उचाई पस इतना निकाल लेंगे आपका आजाएगा उत्तर तो चलिए दोस्तों रख लेते हैं दो लंबाई दोस्तों क्या दे रखा है यहां पर हमें 11 दे रखा है 11 मीटर प्लस 200 चोड़ाई दे अब आपका यहां पर 8 मीटर और दोस्तों उचाई कितना दे रखा है 5 गुड़े में 5 हो जाएगा सॉल कर लेते दोस्तों 2 ग्यार 8 होता है दोस्तों 19 होता है और पांच दोस्तों पांच आओ दो का गुड़ा पहले करेंगे 5 दूनी 10 क्यों करेंगें दोस्तों हम आपको ब बर्गम मीटर यह आपको क्या निकाला था में 6 रफल तो चलिए दोस्तों ये कॉश्चन हो गया काफी आसान था लेकिन दोस्तों ऐसे कॉश्चन पेपर में आते तो है आप लोगों करना असान रहेगा तो लेकिन आप लोगों देख लिजिए कि कभी ऐसा कोई क्वेश्चन स से तो नहीं आते लेकिन थोड़ा बहुत बदलता है तो वहीं चीज़ आपको समझ नहीं है और करनी है तो तरीका आपने आज सीख लिया है और वहाँ पर इसको अपलाई कर दीजेगा अब देखते हैं आज का अगला प्रस्णा दोस्तों तो 14 नमबर प्रस्ण क्या रहा आपका कि x² प्लस 1 बाई x² का मान गयाद कीजिए जब कि x प्लस 1 बाई x बराबर 2 इसको अच्छे से लिख लेते हैं आपको सह समय बिना रहा हो x² प्लस 1 बाई x² की दोस्तों में वैलू निकालनी है ठीक है यह इसका मान निकालना ज लेकिन आपको बस निस हारते है कि इस फार्मूले के आपको अच्छे से याद रखना होगा कौन सा फार्मूला दोस्तों यही वाला Z2-2 इसको आप लोग कॉपी में लिख लिए जहाँ पाद लिख सके लिख सकते दोस्तों एक लाइन में एक सेकेंड में आप लोग इसको सॉलो कर लेंगे क्योंकि कमपटीशन में यह सवाल काफी पूछा जाता है तो आप लोग को तरीका याद होना चाहिए ठीक है दोस्तों आप करेंगे आज का अगला प्रत्न तो यह तरीका आपने सीख लिया होगा तो एक नमबर का कोश्चन लेगा दोस्तों तो आपको एक जैमनल कोई नमबर यहाँ पर काटेगा नहीं क्योंकि एक नमबर में काटेगा तो बचेगा क्या तो आप लोग का अंसर सही आना चाहिए दो आज गया आप चलिए देखते आज का अगला प्रत्न दोस्तों तो 15 नमबर प्रत्ने क्या रहा आपका कि परिमिय संख्या को माइनस 7 बटे 9 जो भी दे रखी दोस्तों को हमें आरोही क्रम में लिखना है तो दोस्तो आरोही क्रम का मतलब क्या होता है आप लोग को पता होगा कि कोई बढ़ता हुआ क्रम होता है उसको हम क्या बोलते है आरोही क्रम क्या दोस्तों कैसा क्रम होता हुँ बढ़ता हुआ है जिस्तों हम लिखेंगे एक दो तीन और आगया assim लिखते चले आएंगे तो यह होगा हमारा आरो ही क्रम गवाल, तो इसको कैसे करेंगे, दोस्तों, आईए देखते हैं, पहले दोस्तों में देख रखा 7 बटे 9, और दूसरा दोस्तों मानस 5 बटे 27, और तीसरा दोस्तों मिल रखा 2 बटे 3, एक चाहर दोस्तों, अगर आप लोग देख रहे हूं, तो ऐसे question में सबसे पहले दोस्त हम लोग एक काम करते है, minus को common लेते हैं, इसको पूरे एक bracket में लेक्ष लेते हैं, 7 बटे 9 हो गया, 5 बटे 27 हो गया, और 2 बटे 3 हो गया, minus हट गया, अब अच्छा लग रहा दोस्तो देखने में, ने तो काफी बचे टेंसर में आते हैं, कि minus ह क्या होगा, क्या होगा, तो अब क्या कर सकते हैं, दोस्तों ये देखते हैं, दोस्तों सबसे पहले हम लोग इसका एक LCM ले ले लेते हैं, क्या हो जाएक दोस्तों LCM, 9, 27, 27 ठीक है, तो सबसे चाहर रहे हैं, दोस्तों तरीका LCM भी लेके कर सकते हैं, या तो दोस्तों एक क सास दिया होता है तो आको सmos अब्सेमेट कर सकते हैं फांचा या दो दे राखंट हो थां दू्स्तों घ्टार जाए हो तो चलिक दोस्तों हम से लंटी सेटेसी यह होजाएगा तो इसमें कर मेंगे क्या हो जाएगा में क्षाइगा center 27 beyond 2701 एक कि.' दोस्तों यह तो 5 बटे 27 ही रहागा, इसमें कोई चेंज़ेस नहीं आएगा, और दोस्तों यहाँ पर क्या हो जागा, तो बस और मैनस आगे कर देते, तो दोस्तों अब मैनस को अंदर चलिए इंट्री करा देते, मैनस 21 बटे 27, मैनस 5 बटे 27, और मैनस 18 बटे 27, अब दोस्तों इसको हम क्या लिखते है, आरोई क्रम में, तो आरोई क्रम का मतलब दोस्तों ने बता है कि आपको बढ़ता हुआ क्रम होता है आरोई का मतलब तो यह आप लिख देंगे दोस्तों आरोई क्रम में लिखने वाले आरोई क्रम ठीक है तो दोस्तों बढ़ता हुआ क्रम बढ़ता हुआ क्रम आपको याद रखना है आरोई क में हुआ तो 100 रपे वाला ना तो बस वैसे समय नहीं तो यहाँ पर सबसे छोटी संक्या होगी आपके मैनस 21 अपान 27 अब दोस्तों के बाद बात करेंगे तो मैनस 18 बटे 27 दोस्तों से छोटा अब दोस्तों सबसे बड़ा दोस्तों जो यहाँ पर होगा वह बढ़ रहा है वह है मैनस 5 बटे 27 क्योंकि दोस्तों यह सबसे जली प्लस में चला जाएगा लेकिन जो मैनस 21 और मैनस 18 को प्लस में थोड़ा सा समय ज्यादा लगेगा तो यह था दोस्तों तरीका इससे आप लोग आरूई क्रम में लिका लि जैसे क्याते आप लोग सुन तो रहे होगा काफी देर से पांच होता है जैसे क्या कहना क्या चाहते हैं दोस्तों अगर लिखा होता है 21 बटे 5 और दोस्तों दूसरी संक्या लिख हो थी 17 बटे 5 इसको हमें लिखना है आरूविक नम में कौन तर बढ़ा होगा दोस्तों इस में 42 होता है तो यह आ जाता कुछ 420 और दोस्तों यह हो जाता है 17 दुनी 34 ठेक है 17 दुनी 34 तो तो 340 तो दोस्तों 3,40 और 420 में आरूविक रहा है तो मतलब पहला आपका दोस्तों क्या जागे है आप यहीं से दोस्तों देख लेंगे 17 बटे 5 पहले आएगा आपका फिर आ आउट तो संदेवों कमेंट करिएगा आपको उत्तर जल्द जल्द किया जाएगा दोस्तों तो 16 नमर प्रस्न क्या रहा आपका कि प्लूटो का जन्म 429 इसापूर में हुआ था तथा 348 इसापूर में वो दिवंगत हुए वे कितने वर्सों तक जीवित रहे ये आपको बता सप्ट पनाना हैं तो असे कोश्न बहुत ही आताना होते बस आपस आप लोगो सिंपल क्या करना था चार सू उनतिस में थे 348 आप लोग घटा देंगे बस आपको उत्तर आ जाएगा कित्ना होगा दोस्तों तो दोस्तो वो कितने सालों तो जीवित रहे हैं, वो उत्तरा आगा आपका, 81 हीर, बड़ दोस्तो आपको इतना ही करना था और कुछ नहीं करना था, 21 से साल जिन बच्चों को उत्तरा आ रहा था, वो बिल्कुल सही थे, तो दोस्तो ये question आपके 2016 में पूछा गया था, जी है दोस्तों तो 17 नमर प्रस्थन क्या रहा आपका कि x y-z plus y z-x plus z x-y का मान आपको क्या करना है ग्याद करना है तो यह कैसे हो जागा चली दोस्तों इसको देख लेते हैं सबसे पहले प्रस्थन लिखेंगे x y-z है आपका प्लस का y z-x से प्लस का z x-y ठीक है बस सिंपल सा दोस्तों आपको अंदर गुड़ा करते हुए चले जाना है तो सबसे पहले गुड़ा करेंगे दोस्तों x y से साथ x y मानस हो जागे दोस्तों x और z फिर दोस्तों यहाँ पर क्या है y और इसका z से गुड़ा होगा तो y-z minus y into x y x ठीक है प्लस का दोस्तों अब यहाँ बारी आती z का x से गुड़ा होगा तो z x माइनस के दोस्तों हो जागे हैं आप जेट और वाई बस अब देखतें दोस्तों क्या क्या कट रहा है यहाँ पर X Y लिखा है दोस्तों और यहाँ लिखा Y और X तो दोस्तों यह उल्टा लिखा है तो मतलब कट गया सीधा वही लिखा दोस्तों आप लोग को पता गुड़ा में आगे पीशे लिखा जा सकता है यहाँ पर दोस्तों एक्स जेड लिखा है और यहाँ पर जेड एक्स लिखा है और दोस्तों यहाँ पर वाई जेड और यहाँ पर मैनस जेड वाई तो सब कुछ दोस्तों कड़ गया बचा कितना आपका 0 तो आपका अंसर हो जाएगा 0 तो दोस्तों ऐसे प्रसन आपके पेपर में पूछे आते हैं तो आप लोगों को तयारी करते रहना है क्योंकि ऐसे कोशन बहुत ही आसान होते हैं और अधिकतर 0 आता लेकिन 0 तब आता है जब आप लोगों देख लिए कि यह अगर एक सिक्वेंस में आ रहा है जैसे दोस्तों x y-z है एक सिक्वेंस बनना है यहां पर अगर एक भी आगे पीछे कर दिया है कि दोस्तों से इसका उतर 0 नहीं आएगा तो आप इसको रट्टा मत मारिएगा और सौलो करके देखेगा आप देखनें आज का अगला प्रस्न दोस्तों तो आपका ठारा नमद प्रस्न क्या रहा कि एक रेल गाड़ी की चाल अगर दे रखी दोस्तों x square plus 3x plus 2 किलो मीटर प्रती घंटा तो दोस्तों यह आपकी क्या दे रखी है यह आपकी दे रखी है चाल ठीक है ना यहाप लिखा भी दोस्तों इतको लिख लेते हैं तब यह आप लोको दोस्तों ज्यादा अच्छे तो क्लियर होगा देकि दोस्तों आजकल जो एक जामनर होते होते हैं अगर वो यह लिखे होता है ना कि एक रेल गाड़ी की चाल 10 किलो मेटर प्रती घंटा है तो आप लोगे काफी आसान होता लेकिन वो समझदार हो गए अब क्या लिखा दोस्त के आगे पड़ते तो वह एक्स प्लस दो घंटे में कितनी दूरी तै करेगी तो दोस्तों में निकालना तो दूरी है लेकिन एक्स प्लस दो क्या दे रखा है यह आपका समय दे रखा है जिया है दोस्तों आया कितना समझदार है देखे आपका ग्याम रख तो दोस्तों आपने एक फार्मूला पड़ा plaster होगा दूरी पराबर होता है चाल भुडै समय चाल भुडै समय ह प्लस का 3X, प्लस का 2 दोस्तो, ठीक है, आप समय क्या दे रखके दोस्तो X प्लस 2, इसको solve कर लिजे दोस्तो जो आगा, ये ही आपका उत्तर होगा, सबसे पहले दोस्तो हम ऐसे गुड़ा कैसे करते हैं, सबसे पहले पार करेंगे अब दो का गुड़ा अंदर होने वाला है तो सब्सक्राइल है दो का गुड़ा दोस्तों XSquare के साथ होगा तो क्या आएगा 2.XSquare प्लस 2 का गुड़ा अगर 3X से साथ करें तो दोस्तों कितना आजाएगा 2. यह . करें यह गुड़ा के चिनने दोस्तों दस्मलों नहीं है ठीक है फिर 2 और 2 दिखें दोस्तों आपको इसलिए हम दिखा रहे हैं कि आप लोग अच्छे दिस सीख सकें समझ सकें तो दोस्तों यहापर क्या आजाएगा x square into x का मतलब होगे दोस्तों x का cube आ गया प्लस का दोस्तों यहापर कितना जाएगा 3x square आ जाएगा फिर दोस्तों आपको देख रहे होगे आपर आजाएगा 2x ठीक है 2x फिर दोस्तों यहापर क्या था इसको एक्स स्क्वार है इसमें कुछ दिक्कत नहीं फिर दोस्तों यहापर 2 गुड़े 3x था तो मतलब 6x हो जाएगा 2 3 6 प्लस्तों लाश्ट में क्या दो गुड़े 2 मतल आपको पूरे अंक मिल जाते लेकिन आपने यहां एक की देखे होगी एकजामनयर जोए वो बहुत ही हो स्यार था अगर दोस्तों वो लिख देता कि इसकी चाल आगर 10 km प्रती घंटा है, ठीक है, अगर लिखता है कि इसकी चाल 10 km प्रती घंटा है, तो वह 2 घंटे में कितनी दूरी तया करेगा, दोस्तों तो आप लोग को पता क्या करना होता, दूरी विराबर चाल गुड़े समय लगाते, तो 10 गुड़े 2 करते से 202 हो गया और गलत करके आएंगे, लेकिन दोस्तों वह नहीं जानते कि वह बच्चे आज कल यूट्यूब से पढ़ते हैं, तो अच्छा करके आएंगे, और अच्छा करके आएंगे, यह कोशन आपका BTC 2017 में आ चुका है, तो आप लोग तयार हैं दोस्तों और यूट्यूब से पढ अगर दोस्तों आपके मन में समझ में आ गया होगा वह कोशन तो यह आप एक सेकेंड में कल ले जाएंगे, एक स्क्वाइर प्लस वन बाई एक स्क्वाइर की वैल्यू निकालनी है आपको, ठीक है, तो दोस्तों हमने बताया था कि जब भी अगर आपका कोई ऐसा कोशन दि दे रखिए, तो अगर आपको यह वैल्यू निकालनी है दोस्तों एक स्क्वाइर प्लस वन बाई एक स्क्वाइर की आपको एक फार्मूला यहाद रखना है, जेट स्क्वाइर मैनस का टू, तो दोस्तों जेट की वैल्यू हमेंस यह होगी जो आपको यह आपर दे रखे, दी गई होगी कोशन में, तो दोस्तों जेट की जगा आप क्या रखेंगे, पांच के स्क्वाइर मैनस का टू, दोस्तों हो जाएका पांच के स्क्वाइर मैनस का दू, आज आएगा आपको दोस्तों तेज, कितना असान था दोस्तों यह प्रस्न करना, तो बस आपको उत्त इस नमबर प्रसने क्या रहा है आपका कि माइनस 9 बटे 11 के योगात्मक प्रितिलोम को हमें ग्याद करना है ये बताना है ठीक है कि माइनस 9 बटे 11 के योगात्मक प्रितिलोम क्या होगा दोस्तों हमें सा योगात्मक प्रितिलोम उल्टा होता है 9 बटे 11 के योगात्मक हो तो आप लोगों को दोस्तों तयार रहना चाहिए खली उल्टा करना होता है जैसे माइनस नो बटे 11 को हो जाएगा प्लस नो बटे 11 तो प्लस रहेगा तो माइनस हो जाएगा तो तयार है यह दोस्तों एक चाहिए और दोस्तों काई भी बच्चें हमसे कूछ रहते दोस्तों जो बच्चे हमते WhatsApp पर जुड़ना चाहते हैं, लेकिन उसके 200 फीस थोड़ी सी महंगी है, जो की 1000 पर मन्त है, तो दोस्तों मानते हैं, फीस महंगी है, और हमारे एक नया एक्सपरिमेंट चलना दोस्तों, कि पहले 10 बच्चों के लिए दोस्तों, हम WhatsApp जोइन कर आना चाहते हैं मतलब गुरूप नहीं रहेगा, दोस्तों सीधे आप लोग WhatsApp से हमसे connect रहेंगे, जिसमें पहले 10 बच्चे ही connect हो सकते हैं, तो दोस्तों अगर आप लोग को connect होना है, लेकिन सिर्फ बच्चों के लिए स्रीट है, तो आप लोग को 1000 फीस देनी पड़ेगी, तो दोस्तों join करनेंगे जरूरत नहीं, दोस्तों क्योंकि 1000 पर काफी ज़्यादा होते हैं, अगर दोस्तों लेकिन अगर आप लोग जोईन करेंगे, तो आपको काफी benefits भी मिलेंगे, आपके DLT से संबंदित कोई भी होगा notes से, दोस्तों सबसे जाद आपको notes से दी जाएगी, पढ़ने दोस्तों result आएगा, DLT का सबसे पहले आप लोग अपना result देख पाएंगे, website चले ना चले, तो काफी चीज़ें दोस्तों आपको देखने को मिलेंगी, लेकिन ये सिफ DLT plus बच्चों के लिए होगा, और जिनकी संक्या सिर्फ और सिर्फ 10 होने वाली है, UP level पर, जियां द 9216, 87, 38, 07, 92, 16, लेकिन दोस्तों फीस मेंगी हम फिर से कहेंगे 1000 पर, लेकिन जो बच्चे effort कर सकते हैं, क्योंकि काफी बच्चे ऐसे हैं, हमें मेसेज करते हैं, सर हम घर से बाहर नहीं जा सकती है, हमारे कोचिंग नहीं है, तो उनके लिए दोस्तों सही रहेगा 1000 पर दे है, आप लोग हम से जुड़ना चाहता है, अगर आपको 20 कोशन सबंज में आया हो, पिछले, तो यह आप लोग हमें पैसे दीजेगा, अनेथा कोई जरूरत नहीं है, अब देखते हैं, आज का अगला प्रसन, अगर आपको कोई जानकारी लेनी हो, कैसे जुड़ सकता है, आप लोग हमें इस पर मैसेज कर सकते हैं, ठीक है, तो चलिए सवाल देखते हैं, आज का अगला प्रसन क्या है, दोस्तों 21 प्रसन क्या रहा है, कि एक त्रिभूच का छेत्रफल अगर 48 cm2 है, उसकी उचाहिए हमें 8 cm दे रखिए, तो दोस्तों त्रिभूच के आधार की मा दोस्तों, ठीक है, आधार, ठीक है, गुड़े में उचाहिए लिख सकते हैं, तो अब क्या करेंगें, दोस्तों हमें पता है कि इसमें त्रिभूच का हमें 6 तरफल क्या दे रखा, दोस्तों 48 दे रखा न, यहां प्लिख दीजे 48, बराबर दोस्तों हो जाएगा, एक बटे लिख सकते हैं, बराबर आएगा आधार, पूरा लिख लेते हैं, तो दोस्तों 6 दूनी होता है, 12, ठीक है, आप इसकी यूनिट जरू लिखेगा, इकाई जिसको बोलते हिंदी में, तो हो जाएगा 6 दूनी 12, 12 सेंटीमेटर, ठीक है, तो आपका आधार आगया 12 देखते हैं, आज का अगला प्रसन देखेंगे, लेकिन दोस्तों यह सवाल आपको समझ में आना जरूरी है, तो आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों, क्योंकि इसमें सिर्फ हमने क्या यूच कि जो त्रवुच का चेतरफल होता है, उसको यूच कि एक बटे दो आधार गुड़े उचाई बस इतना फार्मूल आपको पता होना चाहिए अब देखते हैं आज का अगला प्रस्न दोस्तों 222 नम्हें प्रस्न क्या रहा आपका कि मैनस 5 यह सब दे रखका दोस्तों का मान हमें ग्याद करना है ठीक है मान ग्याद कीजिए चलिए दोस्तों कर लेते है इतना मान गया है हम लोग सबसे पहले दोस्तों लिख लेते हैं प्रस्न क्याप माईनस पाच है फिर माईनस का की ब्रैके चांतर माइनस 45 फिर दोस्तों यह पर भाग का चिननोए पिर अंदर लिखेंगे probate 만श का मामें cession मेनस 15 ठीक है, 20 होता bracket, O से off होता, D से divide मतलब भाग, M से multiply मतलब गुड़ा, और ये से addition मतलब जोड और ऐसे subtraction मतलब घटाना, bracket का मतलब दोस्तों हिंदी में होता कोश्टक, दोस्तों यहाँ पर लिखे रहें देते, minus 5 ऐसे आजाएगा, दोस्तों यह जब bracket हटे गए यह वाला था, तो यह minus और यह minus मिल को हो जाएगे, plus का 45, और भाग का चिन रहेगा, दोस्तों ऐसे, तो यहाँ पर minus 15 रहन देते, और दोस्तों, plus का, यह दोस्तों देखे, 3 और 5, इसका गुड़ा का लेते, minus 15 हो जाएगा, देखे, दोस्तों, बाड मास यहाँ कोई फरक निपड़ेगा, लाश्ट में, ठीक है, सबसे पेले दोस्तों आम यह पर भाग देंगे, तो क्या हो जाएगा, minus 5, दोस्तों ऐसे लिखेंगे, 15, 45, पटे, minus ka, 15, minus ka, 15, ठीक है, इसको solve को लेते, दोस्तों, क्या हो जाएगा, यह हो गा, minus 5, 15 है कम 15, 15 क्या है, 45, minus का 3, फिर minus का 15, तो पंद्रा पाँच बीस और माइनस तेज तो माइनस का 23 आगे दोस्तों यह आपका हो जाएगा उत्तर इसमें क्या में चीछी दोस्तों ने आपका बीच में रखा न यह तो बॉर्ड मॉस्ते सबसे पहले हमने क्या क्या इसका भाग कर दिया अगर कुछ और कर लेते दोस्त से उपयोग किया है इस रूल को फालू किया है ठीक है तो बॉर्ड मॉस्त का हम फिल फूल फॉर्म बता देते डी से क्या आपका होता है डी से होता आपका भाग या अंग्रेजिम डिवाइड और एम से होता मल्टिप्लाई मतलब गुड़ा तो यह चीज याद रखे दोस् एक का मतलब होता है जोड अडिशन और डी एस का मतलब क्या होता दोस्तो घटाना यह चीज आपके लिए जरूरी है ठीक है अब देखते आज का अगला प्रस्म क्या दिया गया है कि यदि ए स्क्वाइर प्लस वन बाई ए स्क्वाइर बराबर दो हो तो वन बाई ए प्लस का मान ग्याद कीजिए देखे दोस्तों यह कोशन थोड़ा हटकर हो गया है हर पर दोस्तों हमें थोड़ा वैल्यू किसकी पता होती थी हम बताते है अभी आपको दोस्तों इससे पहले वाले कोशन में हमने इसकी वैल्यू निकाली थी ठीक है इतने की वैल्यू हमने निकाल कि अगर one by a अगर ऐसे लिखते हैं one by a plus का a का whole square बराबर दोस्तों क्या होता है आप लोग यह बताएए a plus b का whole square का formula दोस्तों सबको पता होगा तो हो जाएगा दोस्तों यह आपका one by a square ठीक है कोई भी question को थोड़ा तरीके से लगाया जाता है इसलिए आपको यह समझ में सहाइड ना है लेकि समझना पड़ेगा आपको ठीक है one by a square into a square plus two a b होता है two into a into a b ऐसे कर सकते है दोस्तों लेकिन चलिए आपर आगे पीछे हो रहा है नहीं तो आप सही समझना पहें एक का मतलब दोस्तों हमारा है one by a से यहां पर क्या लिखाना तो two into a क्या हो जाएगा one by a into b वर यह यह जाएगा कट आपको बचेगा किना दोस्तों one by a square plus a square plus two यहां पर दोस्तों यह और देखने वाली है इस question में वह क्या चीज़ें पता अपको इस को शॉलिए कड़े से आप दोस्तों हमें यह यह tam पर देखें किसके सामें नख सकते हैं यहां पर देखेंगे क्या लिखा है इसकी जगे दूम तस पर दो रख देते हैं 2 Plus का फिर हैं 2 बचेगा 2 और 2 होता है 4 दोस्तों यह किसका Фर्मूला किसके सामने निकाला 1 by A प्लस A का Whole Square यहां पर ऐसे लिखेंगे 1 by A प्लस A का Whole Square बराबर 4 और दोस्तों हमें value किसके निकाल ली है सिर्फ 1 by A और A का तो दोस्तो हम लोग यह कर सकते हैं, इसका अंडरूड उदर भगाते हैं, इसक्वाइर हटाएंगे दर से, यहाँ पर आजाएगे दोस्तो अंडरूड में 4, ठीक है, तो दोस्तो 1 by A प्लस A बराबर आजाएगा आपका, अंडरूड चैर के वेले होती ही दोस्तो 2, तो बस यही आपको उत्तर आजाएगा, यही आपको निकालना था है, कि 1 by A प्लस A का मान हमें ग्याद करना है, तो यह कैसे निकाल सकते हैं, यह हमने देख लिया है, तो दोस्तो यह हमें मान न बताना है, आपको बताना है, ऐसे कुशन में दोस्तो हमें सही होता है, जो गुड़ात्मक प्रितलोम पूछा जाता है, इसे मैंस 4 बटे 9 का पूछा गया है, तो आंसर हमें सा दोस्तो उल्टा ही आता है, तो आप लोग ऐसे सीधे लिख सकते हैं, कि मैंस 9 बटे 4, लेकिन दोस्तो तरीका क्या होता करने का यह आपको जानना ज़्यादा जरूरी है आपर, तो दोस्तो देखें, इसमें आप लोग यह कर देंगे हमेशा, जैब भी आपको गुड़ात्मक प्रितलोम निकालना होगा, तो दोस्तो जैसे माइनस 4 बटे 9 का गुड़ात्मक प्रितलोम वह होगा, जिसमें अगर हम एक्स से गुड़ा करतें, दोस्तो मा लेतें, कोई गुड़ात्मक प्रितलोम एक्स होगा, एक्स से गुड़ा करने पर दोस्तो इसमें 1 आना चाहिए, यह समझे दोस्तो माइनस 4 बटे 9 का गुड़ात्मक प्रितलोम वह होगा, जो इस से तो दोस्ती तरीके से करेंगे आप लोगको पूरे अंक मिलेंगे आप लोग चाहेंगे तो सीधे भी आंसा निकाल सकते हैं लेकिन वह तब होगा जब आप यूबी टेट और सुपर टेट का पेपर देंगे यहाँ पर आपको थोड़े तरीके से करना होगा दोस्तों यह पान वन आना चाहिए तो दोस्तों हमने यहाँ पर क्या किया था एक से गुड़ा किया तो हमारा गुड़ा में पुड़ा एक पुस्तक नहीं पर जाती है क정이करना है तो सबसे पहले जानेंगे इस पाँछ पूस्तक का पूस्तकों के मूले से 72 एचाप हाई मतलब हमें पता चलिए दोस्तों की साथ पुस्तकों का मूले कितना है तो हम उत्तर निकाल सकते हैं या तो हमें सिंपल सा एक पुस्तक का मूले गयात करना तो दोस्तों उसी पर हमें ध्यान देना चाहिए तो सबसे पहले दोस्तों माल लेते हैं कि हमने माल लिया कि जो हमारे साथ पुस्तक का मूल ले, माना साथ पुस्तक का मूल ले, पुस्तक का मूल ले बराबर दोस्तो है, X है, ठीक है, हमने माना साथ पुस्तक का मूल ले X रुपए है, लेकिन प्रस्त में क्या बोलागा है, अगर पांच पुस्तक का मूल ले ना, वो साथ पुस्तक क का मूले ठीक है इसको लिख रहे है तो यह हो जाए कि दोस्तों आपका एक्स माइनिस बाद तर यह कैसे है दोस्तों आप लोग समझ गया होंगे इसमें प्रत्न में लिखा है यहां पर आप पढ़ लीजे कि जो पांच पुस्तक का मूले है वो साथ पुस्तक के मूले से बाद जाएगा दो पुस्तक का मूले तो दो पुस्तक का मूले कैसे निकल सकता दोस्तों साथ में से पांच गया बचेगा दोना साथ पुस्तक का मूले हम निकाल सकते हैं कि साथ में से पांच वाले पुस्तक का मूले घटा दिया जाए तो मतलब दोस्तों एक्स में से क्या खेलेगे, x-72 कर देंगे, दोस्तों, तो यह आजिएगा, हमारा दो पुस्तक का मूल लें, तो क्या हो जागक, यह से ब्रेकट खोलेंगे, एक पुस्तक का मूले कैसे निकाला जा सकता है तो दोस्तों दो पुस्तक का मूले पता चल गा तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि एक पुस्तक का मूले कितना हो जाएगा एक पुस्तक का दोस्तों जो मूले होगा वो कितना हो जागा दोस्तों 72 बटे 2 ठीक है तो भाग कर देंगे तो कितना हो जागा 2 एक कम 2 2 3 6 2.12 मतलब आगे 236 तो दोस्तों हमें पता चल चुका है कि हमारे एक उस्तक मूले जो है है 36 रुपए ठीक है 36 रुपए तो बस ऐसे करना था दोस्तों यह आसान था कोश्चन था लेकिन आप लोगो थोड़ा समझने वाली बात यह एक नमर में ऐसा कोश्चन पूछा जा चुका है दोस्तों वह आपके 2019 में जी आ दोस्तों इसे साल आपकगा पूछा गया था यह प्रतन लेकिन ऐसे प्रतन आगे भी पूचे जा सकते हैं आको paper में तो आपको ध्यान कैसे तो क्या करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हमने जैना कि भैई साथ साथ पुस्तक का मूले हमारा एक्स रुपए है तो दोस्तों हमने फिर इसमें प्रत्न में बोला गया कि जो पांच पुस्तक का मूले वो साथ पुस्तक के मूल से 72 प्रका में तो दोस्तों हमें ग crush ने की साथ में का पुस्तक का MUL यहां पर घटा के are the कि उसका कि ख्याक करना संक्ख्य का मान है धाइ ग्याद करना है मान दोस्तों सब 2 सb हो धीग कर दो दोस्तों क्या इसका है योग है 87 क्या है संक्य योग कर दो तीन, तीन बार X है, तो यहां आजाएगा 3X, दोस्तों फिर जोड़ते हैं, यह दोस्तों क्या था, प्लस 1, प्लस का 2, कितना होगे दोस्तों, 3 हो गया, 3X प्लस 3, बराबर 17, ठीक है, अब क्या करेंगे दोस्तों, 3 को उस पच्छ में लेके जाते हैं, राइट हैंड में, 87-3 हो जाएगा दोस्तों, आजाएगा 3X बराबर आगया आपका, 84, 84, अब दोस्तों, X से भाग कर देंगे, 3 से मतलब, 84 बटे, 3, कितनी बार जाएगा, 3, 3, 2, 6, और 2 और 4 बचे, 3, 8, 24, तो दोस्तों में पता चलेगे, X की वैल्यू आगई, 24, दोस्तों में मतलब यह पूछा गया कि 2-3 क्रमागय संख्या कमान होगा, तो 2-3 निकालने के लिए, दोस्तों में क्या पता होना चाहिए, X प्लस 1, ठीक है, तो दोस्तों में यहाँ पर पता चल चुका, X की वैल्यू 24 है, तो 24 प्लस 1 कर देंगे, दोस्तों एक मिनट, यहाँ पर हमने कितना आए 3-4 होता है न, तो यहाँ पर आएकर 24 ने 28, दोस्तों देखिए, हमने यहाँ पर भाग में 28 ही लिखा था, लेकिन देखिए, यह चोटी-चोटी-मिस्टेक्स होती है, तो इससे आपको भी कुछ सीखना चाहिए, कि हम लोग जल्द बाजी में कुछ गलती कर सकते हैं, तो आ आप लोग डबल चेक कर सकते हैं, जल्द बाजी में छोटी-गलतिया होती है, तो यह सवाल हमने देख लिया, ठीक है, तो हमारी पहली क्रमागा संख्या दोस्तों थी 28, दूसरी आगे 29, अगर दोस्तों में तीसरी क्रमागा संख्या पूछा गया होता है, तो हमने क्या नि तब लेकिन हमारा फाइनल आंसर यह होगा दो तीक रमागे संग्या पूछा गया था तून अतिस पर करके खतम करेंगे अब देखते दोस्तों आज क्या अगला प्रस्न दोस्तों तो 27 नमर प्रस्ने क्या रहा कि एक आयत की लंबाई आपको दे रखी 10 सेंटीमीटर तसा चोड़ाई आपको 6 सेंटीमीटर है तो आयत का परिमाप आपको क्या करना है ग्यास करना है तो दोस्तों चलिए एक आयत बना लेते हैं आपके सामने तुरंती तो एक आयत न तो दोस्तों हमें प्रस में क्या करना है इसका आयत का हमें परिमाप निकालना है तो आयत का परिमाप का फार्मूला क्या होता दोस्तों दो गुड़े लंबाई प्लस चौड़ाई दोस्तों ठीक है लंबाई प्लस चौड़ाई एक ब्रेकेट में छोटे में रखेंगे दोस्तों नहीं तो गलती हो जाएगे आपसे तो 2 का गुड़ा करेंगे दोस्तों, तो 2 गुड़े लंबाई दोस्तों हमें कितनी दे रखी है, आपर देख लिए हमने 10 दे रखी है, और 4 दोस्तों मारी है 6, तो परिमाप का मतलब दोस्तों सब कुछ होता है, यह उपर वाला हिस्सा, यह यह सब कुछ कवर होता है, ठीक है तो दो गुड़े में 210 प्लस 6 कितना हो गया 16 हो गया तो 216 गुड़े 2 कितना हो गया आपका 32 सेंटी मीटर ठीक है 32 सेंटी मीटर यह आपका हो जागा दोस्तों इसमें उत्तर हमें क्या पूछा गयाता है आयत का परिमाफ ज्याद किजिए बस और इसका 6 तरफल दोस्तों पूछा जाता तो होता है लंबाई गुड़े चोड़ाई लेकिन पूछा नहीं गया प्रस्में तो ज्यादा कुछ नहीं करेंगे तो हम आयत का परिमाफ हमने निकाल लिया 32 सेंटी मीटर होता है कि एक लीटर में कितने घन सेंटी मीटर होते हैं तो एक लीटर बराबर लीटर बराबर आपका होता है दोस्तों एक हजार घन सेंटी मीटर ठीक है एक लीटर बराबर आपका दोस्तों होता है एक हजार घन सेंटी मीटर तो दोस्तों आपका क्या हो जाएगा कि एक घन सेंटीमीटर बराबर क्या होगा एक घन सेंटीमीटर बराबर हो जाएगा आपका एक बटे एक हजार लीटर दोस्ता बात हो रही एक घन सेंटीमीटर की ठीक है इतना लीटर हो गया अब लेकिं प्रत में पूछा गया था कि you 28700 को हमें लीटर आरत तो दोस्तो तो घंआ सेंटी मेटर बदांटी को इतना 17800, थी को दोषें में सेंटी मेटर बराबर क्या हो जाएगा घंद सेंटी मेटर पानी जो भी है एक निन आने पानी यह न पानी न तो इतना पानी बदाबर हो जाएगा आपका बस इसको simple सा दोस्तों इसमें गुड़ा कर देना और कुछ नहीं करना है तो ऐसे लिख सकते हैं दोस्तों एक बटे एक हजार गुड़े में 7800 ठीक है बस 2-0 से यहां 2-0 कट गया उपर बचा दोस्तों आपका 78 और नीचे बचाए कि दोस्तों आपका 10 बस दोस्तों इसको भाग कर लें तो कितना जागा साथ दसमलो 8 लीटर ठीक है यह आपको उत्तर हो जागा इतना ही करना था आपको यहां पर भी ऐसे लिख सकते हैं लिख सकते हैं तो थोड़ा वह अंग्रेजी भी लिखना चीखें तो दोस्तों यहां इस प्रस्में को इतना ही करना था कुछ नहीं था लेकिन देखी क्योंसे समझना था बर्तन में कितने लीटर पानी है आपको यह बताना लेकिन आपको यह नहीं पता दोस्तों कि एक ली लीटर के तो दोस्तों आपका 700 गंसे इंटी मीटर का मतलब होगा इसको अठातर सो से गुड़ा कर देंगे जो आएगा वह उत्तर हो जाएगे दोस्तों हमारा उत्तर आ रहा रहा 7 दसमलों में 8 लीटर यह आपका उत्तर आ रहा है तो यह भी दोस्तों प्रस्ण आपके 2019 मे पूछा जा चुका है, तो आप question कैसे पूछे जा रहे, ये भी आपको पता होना चाहिए, तभी आप लोग अच्छे नमबर ला पाएंगे, अब देखेंग आज का अगला प्रसना, दोस्तों तो 29 नमबर प्रसने क्या रहा आपका, कि सर्व समिका का प्रियोग करके 51 square का मान ग्याद कीजिए, तो दोस्तों कैसे सर्व समिका का प्रियोग करते हैं, आईए देखते हैं, हमें निकालना है 51 square की value क्या होगी, तो सबसे पहले दोस्तों हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, 50 प्लस एक का whole square, ठीके दोस्तों, इसको solve कर लेते हैं, बस ये इसका उतर आ जाएगा, 50 के square, दोस्तों सबसे पहले A square होता है, formula में रखते है, A square, प्लस का दोस्तो B square, 1 का square, प्लस का 2 into A into B होता है, 2, A की value दोस्तों है, आपकी 50 और B की value 1, तो क्या हो जाएगा 50 के square दोस्तों होता है, 25, 5 के square 25 और 001, प्लस 250 गुड़े 2 कितना होता है, दोस्तों 100, जोड लेते है पहले इसको जोड़ें, पिर आएगा दोस्तों आपका 100, अब फिर जोड़ें, दोस्तों कितना आजएगा, 261, तो दोस्तों ये येえ आपको हो जाएगा, उद्तर सरो समिका का हमने प्रयोक करके, इसको हल कर दिया है, तो ये दोस्तों अपको उद्तर हो गया 261, अब दोष्टो चलिंगे हम लोग एक बार वैली Will रखके देखते हैं कि सरो सम्नेका होने के लिए दाये परफ यांक वर रखतेसें तो पहले मिं क्या होगा दोस्तो क्या होगा टू यहाप दोस्तो 2 प्लस 2, 202 गुड़े 2 करेंगे 4 आएगा और 2 प्लस 2 चार आ गया, मतलब आपका बाया पच्छ ये इसको बोलते हैं, LHS, Left Hand Side बराबर RHS, अगर दो से इस पर चलिए X बराबर 1 रखके देख लिया, आप चलिए X बराबर 2 रखके भी देख लेते हैं, क्या इसमें भी सही होता है कि नहीं होता है, 2X प्लस 1 है, पहले यहाँ पर आपका equation लिख लेते हैं, 2X प्लस 1 बराबर 2X प्लस 2, ठीक है, इसमें value रखने, X बराबर 2 रखेंगे दोस्तों सबसे पहले, तो X की जगे यहाँ पर 2 रखेंगे, यहाँ पर भी 2 रखेंगे, तो 2, फिर 2 प्लस 1 हो जाए 2 गुड़े, X बराबर हमें 2 रखना है, प्लस का 2, दोस्तों जोड लेते हैं, 2 आज एक 2 एक 3 होगा है, दोस्तों यहाँ जोडने पर आगया, और 2 गुड़े 2 कितना होगे? 4 और प्लस का 2, ठीक है दोस्तों यहाँ दो और 3 लिखा न, दो गुड़े 3 लिखा, तो 3 दूली 6 और 4 दो 6, तो दोस्तों हमें फिर साथ देखा कि दायां पच्छा और बायां पच्छ बराबर आ रहा है, LHS बराबर हो रहा है दोस्तों आपका RHS, तो दोस्तों अब इसका हम लोग क्या बोलेंगे, सरोसमिका है या नहीं? जी यहाँ दोस्तों भी बिलकुल, अगर दोनों पूछा जाए, सरोसमिका है की नहीं, तो आप X की वैल्यू उठ करके भी सौलू कर सकते हैं, अब देखते हैं आज का अगला प्रस्न, दोस्तों के 31 नमर प्रस्न क्या रापका, कि X-4, X-7 का गुड़न फल ग्याद करें, दोस्तों गुड़न फल का मतलब क्या होता? सिंपल सिंपल सा गुड़न ही ग्याद करना है न, आपको क्या? X-4, अच्यात लिखते हैं, X-4, और दोस्तों क्या आपका X-7, सिंपल सा गुड़न कर लेंगे, जो आएगा ये उत्तर हो जाएगा, दोस्तों अगर X का गुड़न पहले X से करेंगे, तो क्या हो जाएगा? X का स्क् क्या हो जाएगा, तो क्या बचेगा? 3X बचेगा, प्लस का 28, तो दोस्तों बस यह आपका उत्तर हो गया, इतना ही आपको करना था, गुड़न खंड करना था, घुड़ा करना था, ठीक है न, आप चलिए दोस्तों देखते हैं, आज का अगला प्रस्न, दोस्तों तो एक ए 1 बराबर 2, हल कर दीजे, तो दोस्तों आसान कोशन भी हमने ले रखा है, कि X बराबर क्या हो जाएक, दोस्तों यह सिंपल था, 2-1, तो X बराबर हो जाएगा 1, जी हां दोस्तों हमें आसान प्रस्न इसलिए ले रखा है, कि आपके अच्छे नमर भी आने चाहिए, तो दोस्तों हमें घन का आयतन निकालने के लिए घन का आयतन का फार्मूला होता है, भुजा का क्यूब, ठीक है ऐसे लिख सकते हैं, घन का आयतन, घन का आयतन, अहां, आयतन, बराबर दोस्तों ऐसे लिख सकते है, एक क्यूब, तो बस हो गया, सौल्व कतम दोस्तों, हमें एक गन का कोड दे रखा दोस्तों क्या दे रखा 14 तो 14 का में क्या करना है Commerce 14 घृडभी करना है बस 14 जूदा गुड़ साब दोस्तों जिसको जिन बच्टों को dokład सी वारत थैं डिन बच्छों को नहीं आदे 14 का क्ये होता है वह सिंपल तर गुड़ा करेंगे 14 गुड़ा 14 होता है 196 और गुड़ी फिर से 14 कर देंगे दोस्तों कितना जाएगा 2744 ठीक है घन सेंटीमेटर तो दोस्तों हमें याद था वैसे लेकिन हमने सोचा कि आपको एक एक इस्टेप करके दिखा दिया जाए तो आप लोग भी याद देगा और बोलेगा उसका आयतन ग्याद करो तो हमें आयतन ग्याद करने का फार्मूला पता होना चीए कि घन का आयतन होता है भुजा का क्यूब एक क्यूब बस वैल्यू रख देंगे कोश्चन खतम अब देखतें आज का अगला प्रसन तो दोस्तों चौती संबभ प्रस होता है एक बटे दो गुड़े दोस्तों विकर्डो का गुड़न फल होता है क्या होता आपका विकर्डो का गुड़न फल ठीक है विकर्डो का गुड़न फल होता इसका फार्मूला तो ऐसे कर सकते हैं तो दोस्तों यह फार्मूला होता सम चेत्रभूच के छेत्रफल का त 26, गुड़े 6, कितना आ जाएगागगो 6 चंग 36 का 6, 6 दूनी 12, 3 15, 156 वर ग सेंटीमेटर ऐसे लिख सकते हैं दोस्तूँ, ठीक है, सेंटीमेटर में था तो दोस्तो बर ग सेंटीमेटर लिखेंगे या सेंटीमेटर स्क्वैर भी लिख सकते हैं, तो यह आपका हो जाएगा द कि यदि किसी त्रिबुच का आधार अकर 32 मीटर हो और उचाई 12 मीटर है तो उसका हमें छेत्रफल ग्याद करना है तो इसको कैसे कर सकते हैं आए देखते हैं तो दोस्तों त्रिबुच का छेत्रफल का फार्मूला हमें पता है कि क्या होता है त्रिबुच का छेत्र फल ठीक है एक बटे दो गुड़े आधार गुड़े उचायग होता दोस्टो ठीक है यह होता फार्मूला सिंपल सा तो यहापर इसकी वैलु रख देंगे एक बटे दो आधार के ज़िए दोस्तो क्या रखेंगे 32 और उचायग दगे रखेंगे 22 तो 2 एक कम दो दो छेंग 12 होगा ठीक है दोस्तो छे गुड़े 32 कर लेंगे जो आएगा वह उत्तर होगा 32 गुड़े छे दुनी 12 चे त्रीक अठार एक 19 तो मतलब 112 तो लेकिन किसमे आगा दोस्तों मीटर में दे रखा है नो तो यहाँ पर इसका आएगा या तो वर्ग मीटर ल निकाला जा सकता है आप देखते हैं आज का अगला प्रतन है दोस्तों 36 नमर प्रतने क्या रहा आपका कि 9x स्कॉयर माइनस 64 के गुड़न खंड कीजिए ठीक है आपको इसमें गुड़न खंड करके बताना है क्या होगा कोशन का है 9x स्कॉयर माइनस 64 ठीक है इसको हम क्या होगा दोस्तों 3x का होल स्कॉयर ठीक है और 것으로 क्या होता है आट का स्कॉयर होता है na 684 तो दोस्तों हमने एक फार्मूला पढ़ रखा है एसक्वाय इसकॉयर माइनस 20 स्कॉयर का जो क्यों होता है दोस्तों एप्लै आपका ए मा YO safe 5 अप कर देंगे बस यह आपका इस आप आपको 3x-8 ठीक है बस यह आपका उद्दर हो जाएगा इतना ही करना था आपको सिंपल सा कोशन था दोस्तो ऐसे कोशन पेपर में पूछे आते हैं तो आप लोग को तयार रखना है कि अगर गुड़न खंड का कोई कोशन आएगा तो आपको क्या करना होगा देखने में असान लग रहा था लेकिन आपको इसको तोड़ेंगे कैसे यह भी महत्त पूड़ है तो छोटी-छोटी चीजों का आपको द्यान डखना चाहिए आप देखते हैं आज का अगला प्रसन दोस्तो तो सहती समब प्रसन क्या रहा आपका कि A B प्लस A C प्लस A D के गुड़न खंड कीजिए तो चलिए दोस्तो गुड़न खंड कर देते हैं फिर से कोशन क्या आपक ब्लस C प्लस का D ये दोस्ता आपको उत्तर हो जागा बी प्लस C प्लस D बस आओ उसमे ज्यादा कुछ कर नहीं सकते हैं तो इतना करके दोस्तों कोश्यन को खतम करेंगे आप देखेंग आज का अगला प्रसन है दोस्तों तो आपका अर्तीं नंबर प्रसने कि दो नोतुछ जा सकते हैं इसलिए अमने बताएं आपको दोस्तु है आप लिए कि आपका दोस्तों लिखना कि आपका ही पप्रफंत क्या होcket ना विंद्प्रह स्वेश्टर यह प्रफंत कहुंत तीन बस यह आपका उत्तर हो जाएगा पांच और तीन यह इतना लिखना था तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ने यह सही उत्तर दिया होगा अब देखते हैं आज का अगला प्रतन है दोस्तों तो 49 नंबर प्रतने क्या रापका कि दो परिमेश संख्याओ पी क्यू तथा आर क्यू का योगफल क्या होगा यह आपको बताना है यह आसान था कुश्यन ने इसको लिख सकते दोस्तों पी अपां क्यू प्लस आर अपां क्यू का आपको दोस्तों योगफल बताना है बस होगे दोस्तों कतम बस ऐसे लिख दीजिए दोस्तों इसको आपको पी प्लस आ इतने ही करना था दोस्तों, ऐसे question भी paper में पूछे जाता है, बिल्कुल basic है, हम आपको समझारे हैं, लेकिन दोस्तों हमने शुरुआत में आज कि जो question शुरुआत के थे, वो बहुत ही अच्छे level के थे, लेकिन हम चारे थोड़े आसान question भी आपको आने चाहिए, जिससे कि paper म अगर पूछा जाता है कुछ तो आपका मन और दिमाग काफी तेजी से चल सके, अब देखते हैं आज का अगला प्रत्न, दोस्तों तो 40 नमबर प्रत्न क्या रहा आपका कि 3 और 4 को अनुपात में बेक्त कीजिए, बिल्कुल आसान था question दोस्तों बस आपको इतना लिखना अनुपात में बेक्त करना था, 3, अनुपात चार बस रहा आपका उत्तर, इतना है आपको आपको करना था, दोस्तों तो यह तना आपको आजए रहा हाई, अब देखेंगे आज का अगला प्रत्न, दोस्तों तु त्रीबूच का 6 अधिका च्छे रफल ग्याद करने का सू आधार गुड़े उचाई ठीक है बस आपको इतना एक बताना से इस कोशन में खित्रबुज का छेतरफल ग्याद करने का सूत्र बताईए दोस्तो दिखें ऐसे अतिल गुत्री में एक एक नमर में ऐसे कोशन बन सकते है तो आप लोग को ये छोटी छोटी चीज पता होनी चाहिए अब देखते हैं आज का अगला प्रस्न दोस्तो तो बैलिक नमर प्रस्न क्यार आपका की वर्ग क्या है इसका छेतरफल ग्याद करने का सूत्र बताईए तो दोस्तो वर्ग कैसा होता पहले इसको हम आपको बना के दिखा देते हैं एक वर्ग दोस्तो देखे वर्ग वो होता जिसकी चारो बुझाय बराबर होती है अगर मालेती ये बुझा आपकी ए है तो ये भी आपकी ए होगी ये भी आपकी A होगी, A फार Apple वाला दोस्त, A है, ठीक है, ये आपकी कुछ और लग रही ना, इसको भी अच्छा सा बना लेते हैं, A फार Apple, तो चारों बुझाए आपकी दोस्तों समान होने चाहिए, तो उबर क्या होती है, जिस चारों बुझाओ से गिरी ऐसी आकरती, जिस का 6 तरफल ग्याद करने का फार्मूला को बताना है, तो 6 तरफल क्या हो जाएगा दोस्तों, सिंपल सा बुझा का स्कॉयर होता है, फार्मूला, बुझा का स्कॉयर, यहाँ पर A हमने माना, तो A का स्कॉयर हो जाएगा दोस्तों, अब बात करेंगे परिमाप क्या होगा, त ठीक है न, अब देखते हैं आज का अगला प्रस्न, दोस्तों 43 नंबर प्रस्न क्या रहा है कि आयत किसे कहते हैं, इसका 6 रफस असा परिमाब ज्याद करने का सूत्र बताईए, तो दोस्तों बात आ गई आयत की, तो चलिए आयत एक बना लेते हैं, ठीक है दोस्तों ये आपके सामने एक आयत बन चुका है, अगर माल लेते हैं दोस्तों ये बुज़ा ए है, याली बुज़ा भी ए है, और याली बुज़ा दोस्तों भी है, इधर से भी भी है, ठीक है, तो कुछ ऐसा आयत होता है, आयत होता है दोस्तों आयत एक चार अंस ही होता है, 90, 90, यहां भी 90 दोस्तों, यहां भी 90, चारो कोड़ जिसका 90 अंस का होगा, और आमने सामने जिसको, A, A बराबर है दोस्तों, और B वाली भुजा, B की बराबर है, ठीक है बात आती दोस्तों, इसका छेतरफल और परिमाप क्या होता है, उसको देख लेते हैं, आत का छेतरफल का फार्मूला दोस्तों होता है, नॉर्मली लंबाई गुड़े चोड़ाई, जियां दोस्तों, लंबाई गुड़े चोड़ाई, ऐसे इसका फार्मूला होता है, इसका छेतरफल निकालना है, अगर दोस्तों इसका परिमाप पूछ लिया जाता है, उसको प्राकरतिक संख्या क्या है तो दोस्तों बास सिंपल सी है तामली दें गिन्ने के लिए प्रियुक्त होने वाली संक्या ये प्राक्रिस्टिक संक्या होती है और इंकी सुरुआत होती एक, दो, तीम, चार, पांच थीक है आगे अप टूसवान बढ़ते चली हाती है लेकिन दोस्तों 0 नहीं होती प्राक् प्राक्रितिक संक्या में 0 नहीं आएगा बस इतना याद रखनें दोस्तो तो प्राक्रितिक संक्या में 0 को आपको नहीं लिखना है एक दो तीन चार पांत ही श्टार्ट करेंगे ठीक है आप देखते हैं आज का अगला प्रस्ण दोस्तो तो 45 नमा प्रस्ण हमने क्या लिए कि सबसे छोटी प्राक्रितिक संक्या क्या है तो दोस्तो आप लोगा कंफ्यूजन दूर करने के लिए हमने ये प्रस्ण लिया तो इसका उत्तर क्या होगा आप लोग बताईए जिया दोस्त इसका उत्तर हो जागा 1 सबसे छोटी प्रक्ति चंख्या होती है आपकी एक जीया दोस्तों एक हिंदी में भी लिख दिया ऐसे भी सकते हैं जैसे मनग्र आप लिख दीजे estáraga 1 तो सबसे च्पथी हमारे प्रक्ति संक्या क्या होती है जीधे इक dandy kitchen बोलेंगे one one ठीक है अब देख Alexis आगला प्रसन खान दो तो ant Onu अमचिन होते हैं तो हमें अपको पहले बते था अभाजिरत यह संख्या होते जो एक तो एक से कटनी चाहिए और सवयाव से कटनी चाहिए आशन से कटनी चाहिए श्यूक का मतलब दोस्तों क्या होता है चलिए पहसे ano दिखा देते हैं अगर हम बोलते हैं 5 यह अबाजे संक्या है कैसे यह पहले 1 से कटी है और यह 5 से कटी है अगर दोस्तों हम बात करें 37 तो दोस्तों यह एक से कटी है और 37 से ही कटे है मतलब सोयम से कट रही है तो अभाजे संक्या होती है दोस्तों जो केवल एक से कटे और सोयम से अगर आप बात की जाए कि एक क्या है अभाजे संक्या है या भाजे संक्या है कि क्या है तो दोस्तों एक ना तो भाजे ना तो भाजे दोस्तों ना ही अभाजे ना ही अभाजे सं कि वह संख्या जो केवल एक से कटे और स्वयम से कटती है वह संख्या है अब भाजी संख्या होती है अब देखने आज का अगला परतन उससे पहले दोस्ते और हम बात करेंगे अगर आप से पुछा गया नौ क्या है भाजी संख्या है क्या बाजी संख्या है दोस्तों यह एक भाजे संक्या है, क्योंकि एक से कटती है, तीन से भी कटती है, और नौ से भी कटती है, कुछ बच्चों के अंदर डाउट चला जाता कि भाजे संक्या होती है, जो दो से कटनी चाहिए, ऐसा कुछ नहीं होता दोस्तों, अब भाजे संक्या है और भाजे संक्या ये अलग चीज़े होती है, सम और विसम संक्या अलग चीज़े होती है अगर आपसे पूछे हैं दोस्तों बारा क्या ये भाजे क्या भाजे जी यहां दोस्तों भाजे संख्या है यहां पर लिखेंग दोसरी यह कौन से संख्या है यह भाजे संख्या है ठीक है दो बारा किसे कटती है एक से कटती है दो से कटती है तीन से कटती है चार से कटती है छे से कटती है और बारा से भी कटती है यह भाजे संख्या है तो सऩ में थूझे सबसे चोटों याद रखना जिए। अब देखते आज का अगला कृतनौ दोस्तों अगर बात की किसे करते हैं तो इसको क्या उत्कर होगा धेकि दोस्तों भाजी संहिक वह संक्या होती जो तो एक से कटे, सोयम से कटे और किसी और संख्या से भी कटनी चाइए प्लस एक और संख्या से दोस्तों कटे गए, तो वह था नसती है, तो दोस्तों सबसे चोटी भाजी नसम्ख्या होती जो तहीं, एक से कटरी दोस्तों, दो से कटती है छे आपकी, तीन से भी कटती है और छे से भी कटती है मतलब अगर दोस्तों यहाँ प्रस में आपसे पूछा जाए पेपर में कि सबसे छोटी भाजी संख्या किसे कहते हैं यह क्या होती, सबसे छोटी भाजे संक्या कौन सी है, तो वो होती है, आपकी चार, आपको उत्तर यह होगा, और सबसे छोटी अब भाजे संक्या क्या दोस्तों, वो होती है, दो, यह क्या है, भाजे संक्या सबसे छोटी, ठीक है, और सम भी होती है, तो दोस्तों, दो चीजे आप लोग को समझ में आ गया होगा कि भाज्य और अबाज्य में डिफरेंट क्या होता है अब भाज्य संक्या होती जो केवल दो संक्या होती और भाज्य संक्या दो से अधिक ठेक है अगर आपका पूछा है 210 क्या ये भाज्य संक्या किसे क्यों एक से कट रहा है दो से कट रह नम्मर सिस्टम, तो चलिए परिबाते पढ़ते हैं, संख्याओं को भ्यक्त करने के लिए लिए लिखने की प्रियोग किया जाता है, जो की एक सेट के संख्याओं को ब्यक्त करने के लिए प्रयोग किया जाता है किसी भी संख्या को निरूपित करने के लिए एक विशेश संख्या पध्यती का प्रयोग किया जाता है प्रतेक संख्या पद्यती में प्रयोग क्यों जाने वाले अंक्या अंकों के समूँ से उसको दर्षाया जाता है किसी भी संख्या में अंकों जो डिजिट्स होते हैं इस्तिती होती दोस्तों दाई से बाई और गिनी जाती है जी यां, दोस्तों, दाईय से 2 उर गिलनते हैं, न यह थे, एक, दो, तीन लिखें, दोस्तों, तो कैसे होता है यह, एक, दो, और तीन लिखा लेखां दोस्तों, तो इसको पहले पढ़ेंगे, दाया है, न, इकाई, फिर दो होगा, आपका दाई, तीन होगा, सैकडा, मतलब कोई तो यह पता ही होगा चलिए इसमें कुछ नया नहीं था लेकिन आपको इस पता होना चाहिए संख्या पद्देती का यूज का आपका ऐसे कहा करते हैं अब चलिए आज का अगला प्रत्मत देखते हैं दोस्तों तुंचात नंबर प्रत्मक्यार आपका कि पुडांक क्या है तो पुडांक क्या होता दोस्तों संख्या पद्देती है नंबर सिस्टम में सभी पूर संख्या जिसे दोस्तों इंग्लिस में बोलते हैं होल नंबर एवं रिडात्मक संख्या निगेटी नंबर साथ मिलकर जो संग्रा बनाते हुआ संग्रा पुडांक कहलाता है तो दो दोस्तों यह लिखेंगे, –2 –1012, दोस्तों यह सब संख्या आपकी क्या होती ही, पुढांक होती है, जिसमें देखिए, प्लस की की संख्या प्राकृतिक संख्या दोस्तों काली 1 – 2 और दोस्तों अब 0 ले ले लेति तो यह हो जाती है, whole numbers ठीक है, पूर संख्या और माइनस भी ले लिया दोफों सब कुछ ले लें तो आपका यह बन गया पुडाइंक, तो दोस्तो आ लोगों को समझ जुआ गया बहूँआ होँगा कि कि पूडाइंक और दोस्तों इतना आपका समस्थन नमबर, तो दोस्तों तो तो गुड़न का तस्सम आयो दोस्तों किसको बोलते हैं तो इसका अंतर हो जागे दोस्तों एक, ठीक है एक को गुड़न का तस्सम आयो कहते हैं, ठीक है, अब यह कहते हैं, तो दोस्तों आच आप लोग ने भी काफी काफी में लिका होगा, हमने भी आच काफी मैनस किये, तो जो BTC second semester math के अति लगूतरी के प्रस्ण होने वाले हैं इसमें से कोई भी आपका प्रस्ण नहीं चूटेगा थोड़े से काली question अब दोस्तो changes क्या होंगे जहाँ पर एक लिखा वहाँ दो लिख जाएगा दो जगे चार लिख जाएगा पस थोड़ी थोड़ी चीजे बदलती ही रहेंगी तो बस उसी चीज को आपको ध्यान में रखना है तो आज अगर आपने इन 50 प्रसंदों पर अच्छी मेंद्स की तो आपके अच्छे नम्मर आने वाले हैं और आप लोग पूरे अति लगूतरी के दोस्तों 100% सही अंक ला सकते हैं और भी दोस्तों अगर कुछ अगली वीडियो में तब तक के लिए गुड लग और पढ़ते रहे हैं